असलाम आएकुम दियर स्टुडेंट आज हम एक्ससाइज 2.1 में क्वेस्टिन नम्र 11 और 12 को सॉल्फ करेंगे जो कि इसी एक्ससाइज के आखी 2 क्वेस्टिन है क्वेस्टिन नम्र 11 राइट डिसिमल डिप्रेजेंटेशन ओफ इच अफ दी वालविंग हमारे पास मुख्तलिफ नम्र गिवन है जो कि फ्रेक्शन में है 1 by 6 6 by 7 2 by 9 1 by 8 हमें कहे रहे कि इसको डिसिमल में रिप्रेजेंट कर ले मतलब इसको सॉल्फ कर ले डिवाइट कर ले और आंसर हमारे पास किस तरह आता हो मतलब जिसमें डिसिमल पॉइंट इंकुलूड हो स्टूटन बढ़ते सिदूशन की तरफ फट फर्स को अगर हम देख ले 1 by 6 है तो मतलब इसको डिवाइट कर ले सॉल्फ कर ले बढ़ते सिदूशन की तरफ सिदूशन 1 by 6 मतलब स्टूडन वन को डिवाइट कर ले किस पर 6 पर तो स्टूडन अगर हम देख ले तो 1 डिवाइट नहीं हो रहा 6 पर हम किस तरह डिवाइट करेंगे मतलब आम डिविजन में 1 तो चोटा है और 6 बढ़ा है अगर हम 6 का टेबल पर ले 6 मंटिप्लाए 1 त स्टूडन अगर 6 1 होता एट होता 6 से ज्यादा होता या 6 थी होता तो हम कर सकते था सथानी से लेंगर हम यहाँ पर देख ले 6 मंटिप्लाए 1 तो 6 आरहीं वन से ज्यादा आरही हम क्या करेंगे स्टूडन यहां पर round लगा लेंगे और इस डिसमेंट की बजाए हम यहां पर 0 लगा लेंगे तो यह हमारे पास 10 बन जाएगा अब यह गर हम 6 multiply 1 कर ले तो हमारे पास 6 आ रहा है अगर हम 6 multiply 2 कर ले तो 12 फिन से ज्यादा आ रहे तो इसलिए हम क्या कर लेंगे 6 multiply 1 तो 6 आ जाएगा अच्छा स्टूड़न डिविजन में हम क्या करते है इस सेकें स्टेप हमारे क्या होता है सब्ट्रेक्शन करते है 10 से अगर हम 6 सब्ट्रेक कर ले तो हमारे पास क्या आ जाएगा 4 आ जाएगा फिर 4 जो 6 से चोटा है तो क्या कर ले डारिक 0 लगा ले दुबारा पॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हमने एक दफा पॉइंट लगाया हुआ है तो स्टूडन दुबारा डारिक हम 0 लगा सकते और 6 के टबल हम पढ़ ले तो 6 मंटिप्लाइ 6 36 आ रहे 6 मंटिप्लाइ 7 42 42 जाद आ रहे तो हम क्या कर लेंगे 6 मंटिप्लाइ 6 तो 36 आ जाएगा student yeymender फिर 4 आ जाएगा हमारे पास reminder दुबार अमारे पास 4 आ गाया तो फिर 水ð मंटिप्लाइ 6 तो हमारे पास 36 आ रहे तो आगे जाने की ज़रूत नहीं किरक्षक दिश्लह खतम नहीं होगा तो पॉंट के बाद 3 डिजगे तक कि मतलब division किया करें तुम्हारे पास 1 by 6 किसके बरावर है, 0.166 के, 0.166 इस साइट पर मैंने 0 इसी तरह लगा लिया, मतलब इस 0 का कुछ फरक मतलब इस पर नहीं पड़ता, तो 0.166 आंसर आगा, भड़ते हैं, बढ़ते हैं, second part की तरफ student, 6 divided by 7, मतलब 6 को क्या करें, divide कर ले 7 पर, solution की तरफ बढ़ते हैं, आचा, 6 को divide कर ले 7 पर, तो division तो नहीं, और student अगर हम 7 का टेबल पर ले, 7 x 7 ज्यादा आ रहे, 6 से तो हम क्या करेंगे, decimal point लगाएंगे, और यहां पर क्या करेंगे, 0 लगा लेंगे, student अगर हम 7 का टेबल भी पर ले, 7 x 749 आ रहे, 7 x 8, 56 आ रहे, 7 x 63 ज्यादा आ रहे, तो हम 7 x 8 कर लेंगे, तो यह से हमारे पास 56, student सब्टेक्शन कर ले, 60 से 56 मानेस, तो 4 आ जाएगा, डारीक 0 दुबारा लगा ले, क्योंके decimal point ले लग चोका है, अचा, 7 x 749 ज्यादा आ रहे, 7 x 642 ज्यादा आ रहे, 7 x 642 ज्यादा आ रहे, 7 x 5, 7 x 5, 7 x 5, 7 35, आ रहे, student यह 3 का रहे, क्योंके 7 x 6 कर ले, तो 40 से ज्यादे, तो इसलिए हम 7 x 5 कर ले, तो reminder हमारे पास 55 जाएगा, student डारीक 0 लगा ले, अगर हम कर ले, 7 x 7, तो हमारे पास 49, आ रहे, reminder, 1 आ रहे, student, decimal point के बाद 3 डिजेट मुकमल हो गए, बस answer हमारा answer ही, यह होगा, तो 6 x 7 के बराबर है, student, 0.857 के बराबर है, इसीतर अगर हम 3rd part को देखे, student, 3rd part हमारे पास, हमारे पास, जो है, solution की तरफ बढ़ते, 2 x 9, अच्छा, 2 तो नहीं हो रहा, 9 पर division नहीं हो रही, तो क्या कर ले, decimal point लगा ले, यहाँ पर 0 लगा ले, अच्छा, 9 x 2, तो हमारे पास 18, student, reminder में हमारे पास 2 आजाएगा, 20 से 18 सब्टेक कर ले, तो 2 आजाएगा, च्छा, 0 लगा ले, फिर 9 x 2, तो हमारे पास क्या रहा है, student, 18 आ रहा है, फिर reminder 2, फिर 0 लगा ले, फिर इस तरह 2, तो student यह से इसला कभी खतम नहीं होगा, तो हमारे पास, decimal point के बाद, 3 digit तक कर ले, तो हमारे पास बस ही आंसर होगा, तो हम लेख सकते हैं, कि 2 by 9 के सके बराबर है, student, 0.222 के बराबर है, तो student, यह हमारे पास, decimal representation थी, 2 by 9 fraction में, decimal representation हम इस तरह कर सकते हैं, बहुते, student ठग ले, question की तरफ, जो के आखरी question है, इसी exercise का, depict each number on number line, हमारे पास मुख्तलिफ number given है, हमें केरे कि इसको number line पर show कर ले, number line पर draw कर ले, student number line, एक number line होता है, जिस पर हमारे पास मुख्तलिफ real number होते हैं, मतलब question number first हमारे पास, 1 by 3, part first हमारे पास, 1 by 3, इसको number line पर represent कर ले, number line simply हमारे पास, एक line होती है, student यह हमारे पास, एक line है, हमें क्या करना है, इसका जो center होता है, 0, यहाँ पर positive number, 0, इस side पर positive, right side पर positive number, तमाँ positive number, 2, 3, और student, left side पर हमारे पास, negative number, student solution, 1 by 3, 1 by 3, simply student, देख ले, 1 by 3, अगर हम इसको solve भी का ले, calculator पर, तो हमारे पास 0.33 आता है, मतलब approximate 0.3 अगर हम round off कर ले, 0.3, मतलब 0.3, मतलब 0 और 1 के बीच में इनको तीन हिस्सों में तक्सीम कर ले, 0 और 1 के बीच में इनको तीन हिस्सों में तक्सीम कर ले, यह एक ह September, यह दूसरा हिस्सा और यह तीसरा हिस्सा, एक हिस्सा दूसरा हिस्सा तीसरा हिस्सा अभी तीन में से एक हिस्सा तो एक हिस्सा दो हिस्सा तीन ये तीन हिस्से होगे इसमें से एक हिस्सा कौन सारा यहां पर आ रहे है ना 0.3 मतलब 0.3 मतलब 3 में से एक हिस्सा तो यहां पर आ रहे student तो बस आपका number line यहां पर show रहते तो यह हमारा answer है Simply A इसको highlight कर ले और नीचे 1 divided by 3 लिख ले Simply A अगर बढ़ते है second part की तरफ student जो कि इसी तरह नहायत असाने 1 divided by 4 student solution लिख ले 1 divided by 4 लिख ले क्या करे एक line की इंच ले Student यह मैंने एक line की इंच ले संटर में क्या है हमारे पास 0 यहां पर 1 यहां पर 2 यहां पर 3 अगर आप खाली 1 टू भी लिखना चाहे तो ठीक है Minus 1, Minus 2, Minus 3, अचा student 4 by 1 मतलब 0 और 1 के बीच में इसको 4 हिस्सों में तक्सीम कर ले Previous question में मारे पास 3 ता तो हमने 0,1 की दर्मियान में 3 पर जो है 3 हिस्सों में 0,1 को तक्सीम कर ले क्योंके मारे पास 3 बी 0.3 आ रहा था 0.3 आ रहा था यहां से मारे पास 0.44 मतलब approximate value 0.4 आएगी तो यह 0 से हम स्टार्ट लेंगे मतलब 01 के बीच में 4 हिस्से बना ले यह एक हिसा student यह दूसरा हिसा student और यह तीसरा और यह 4 हिस्से बन गए यह हिस्सा दूसरा हिस्सा तीसरा हिस्सा और चोथा हिस्सा अच्छा चार में से एक तो 4 में से एक student कहांपर आ रहे है ले पेले हिस्सा क्या है चार में से एक हिस्सा तो cek मारे पास जो answer होगा वो यहीं होगा, इस्टूडन बढ़ते हैं, one by nine, third part की तरफ, one by nine, student अभी zero और one के बीच में, nine हिस्से बनाने होँगे, क्या करना है, solution, one by nine, बढ़ते है, line की तरफ, क्या करेंगे, student, center, zero, यहाँ पर one, यहाँ पर two student, हाप लोग की मर्जी है, तीन डिजिट लिखना चाहे, चार लिखना चाहे, पांच लिखना चाहे, minus one, मैंने भी स्मिट, और minus two, student, nine हिस्से बनाने होँगे, zero, one के बीच में, one, two, three, four, five, six, seven, eight, और nine, student, यह nine हिस्से बन गए, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, अभी nine में से एक तो student, यहाँ पर कर ले, nine में से एक, समझा रहे, student, इस दर लास्ट पार्ट है, लास्ट पार्ट हमारा क्या है, इसी exercise का और इसी question का, one by ten, तो student एक लाइन के इंच ले, zero, one के बीच में, ten parts लगा ले, और first part पर लिख ले, one by ten, तो इसी तदर हमारे साथ जोटा, exercise two point one, complete हो गए, कल से इंशालला हम exercise two point two, जो है, start करेंगे,